साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। साथियों UP triple S C VDO re exam. आप देखो जो चार शिफ्टों में आपका पेपर हुआ था, एग्जाम हुआ था, आपने दिया होगा तो आपको अच्छे से मालूम होगा कि 26 को दो शिफ्टों में और 27 को दो शिफ्टों में। तो एक एक शिफ्ट का मैं विश्लेषण करूंगा और कितनी cut-off जा सकती है और इतने नंबर हैं आपके तो एकदम सेफ हैं आप। आप तैयारी दूसरी उसकी करती रहिए, ऐसी बात नहीं है कि आप इसी की तैयारी में मतलब जुट जाइए कि मतलब अब तुम्हारा हो ही जाएगा, नहीं, आप तैयारी करनी है अच्छे से और आपको सारी सारी सुचारू रूप से जितनी भी भर्तियां आ रही हैं, जितनी भर्तियों के आपके शॉर्ट लिस्टिंग हो चुकी है, उनकी तैयारी आपको करते रहना है। लेकिन इसमें इस विश्लेषण इस बात का है कि आपका सिलेक्शन हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, ठीक है। और आपके इतने मार्क्स हैं तो आप 100% वीडियो बन जाओगे। अभी तो मैं सिर्फ आपको बताऊंगा DV के लिए, ठीक है, क्योंकि DV इंपॉर्टेंट क्यों है वो भी बता दूंगा, क्योंकि DV के बाद cut-off ज़्यादा क्यों नहीं बढ़ेगी वो बताऊंगा आपको मैं। और जो मैं cut-off बताऊंगा ये विश्लेषण के बाद है और ये 99.99% जो cut-off है वो सही साबित होगी। और normalisation में जो मैंने पहले बता दिया, normalisation में कुछ घटा बढ़ी होगी, उसके बारे में भी इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे और सारे पॉइंटों पर पहले चर्चा बताऊंगा आपको, उसके बाद आगे बढ़ूंगा। दूसरा, ये डेटा जो लिया गया है ये लगभग 10,000 लोगों के फीडबैक के आधार पर लिया गया है, ठीक है साथियों। तो आपको समझना है कि देखो सैंपल साइज छोटा हो सकता है, लेकिन ये मान लो कि 5 लाख साढ़े पाँच लाख लोगों तो सबका डाटा नहीं लिया जा सकता किसी कीमत पर भी, तो सैंपल साइज छोटा बेशक है, लेकिन आपको इसको एक आधार मान के आपको मैं सारी चीज़ें विश्लेषण करके बताऊंगा, ठीक है। देखो साथियों, कुछ बिंदु हैं उनके बारे में सबसे पहले मैं चर्चा कर लेता हूँ, क्योंकि आपको समझना बहुत ज़रूरी होता है। अब VDO और एग्जाम एनालिसिस करने से पहले देखो 2018 की परीक्षा आपको मालूम है, इसका जो री एग्जाम हुआ है 2023 में हुआ है, गैप बहुत ज़्यादा है, ये बात ध्यान रखना आप। आप देखो अच्छे छात्र कहीं ना कहीं इन 5 सालों के अंदर सेलेक्ट हो चुके हैं, कहीं ना कहीं छात्र छात्राएं जो भी हैं वो सेलेक्ट हो चुकी हैं, तो इसका भी इम्पैक्ट आपकी जो cut-off पर पड़ने वाला है बिल्कुल निश्चित तौर पर पड़ेगा। तीसरा पॉइंट है नेगेटिव मार्किंग, जो सबको हिला के रख दिया है। नेगेटिव मार्किंग बहुत तगड़ी थी, आपको मालूम ही है, वन बाई टू किया, अगर एक प्रश्न गलत करोगे, दो प्रश्न गलत कर दोगे तो एक प्रश्न चला जाएगा, आधे नंबर की नेगेटिव मार्किंग है, ये मान समझ लो आप, ठीक है, आधे उसका, ठीक, नेगेटिव मार्किंग तो बहुत तगड़ी नेगेटिव मार्किंग वन बाई टू की, एक प्रश्न करने, दो प्रश्न गलत करने पर एक प्रश्न सही चला गया आपका। अब देखो इस बार क्या हुआ है, इस बार जो 14 लाख जो लोग थे उसमें से इस बार साढ़े पाँच लाख समथिंग में लोग बैठे हैं, इस बात को डाटा मालूम होना चाहिए। तो अब डाटा खुद सोच सकते हो कि कितने कम लोग बैठे हैं, इसका भी इंपैक्ट इसकी cut-off पे पड़ने वाला है, निश्चित तौर पे पड़ेगा आपका। अब देखो फाइनल आंसर की में बहुत ज़्यादा बदलाव देखने को आपको नहीं मिला है, एक शिफ्ट को छोड़ दिया जाए 27 की फर्स्ट शिफ्ट को, तो बहुत ज़्यादा बदलाव आपको देखने को नहीं मिला है। कि ऐसा नहीं है कि जैसे तुम्हारा बंदरोगा का पेपर था उसमें बारह बारह प्रश्नों पर फुल मार्क्स दे दिया गया था, ऐसा नहीं किया गया है, तो इसका भी इंपैक्ट आपको देखने को जरूर मिलेगा।
तीसरा, normalisation का इफेक्ट बिल्कुल देखने को मिलेगा और इसका इफेक्ट ज़बरदस्त भी हो सकता है और कुछ भी नहीं हो सकता। दोनों बात मैं आपको बता के चल रहा हूँ और फिर आपकी मर्जी है आप कैसे लेते हो इसको। अब दूसरा साथियों, एक चीज़ हम देखते हैं कि इस बार शिफ्ट वाइज जो पेपर था बहुत ज़्यादा वेरिएशन देखने को मिला। अब देखो ये बात हकीकत है कि 26 की फ़र्स्ट शिफ्ट और 27 की फ़र्स्ट शिफ्ट में थोड़ा इजी टू मॉडरेट था और 26 की सेकंड और 27 की सेकंड मॉडरेट टू टफ था, तो वेरिएशन ज़्यादा था। और देखो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैंने इस पॉइंट को लिखा है तो इसको समझना है आपको, जो कॉमन छात्र हैं उनकी संख्या बहुत ज़्यादा है। कैसे कि जो लेखपाल और बीडीओ में जो कॉमन छात्र हैं बहुत ज़्यादा मात्रा में हैं, ठीक है। जो लेखपाल में डीवी करा रहे हैं वही बीडीओ में डीवी कराने वाले हैं, तो इस प्रकार के कॉमन छात्र हैं, इसको भी आपको पॉइंट को समझना पड़ेगा। अब दो तीन पॉइंट और हैं, उनको भी और समझो आप। देखो साथियों, लेखपाल के अगर फाइनल रिजल्ट हो जाता है तो बीडीओ की cut-off पर निश्चित तौर पर फर्क पड़ने वाला है। जो डीवी की cut-off होगी उसके ज़्यादा फिर आपको बढ़नी पड़ेगी, यही मैं पॉइंट बताना चाह रहा था आपको। और बीडीओ डीवी का रिजल्ट दिवाली से बाद आने की बिल्कुल संभावना है, दीपावली के बाद तो बिल्कुल ही आ ही जाएगा आपका। बीडीओ डीवी आपका मान लो कि मैंने पहले ही बता चुका हूं मैं, दिसंबर में 99% संभावना है आने की, मतलब होने की, दिसंबर लास्ट तक। अगर नहीं हुआ 1% तो जनवरी में आपको 2024 में डीवी खत्म हो जाएगा। और बीडीओ की ज्वाइनिंग की बात करें तो लेखपाल के साथ इसकी ज्वाइनिंग हो सकती है, लेकिन ये तो पॉइंट हैं जो आपको आधार समझने हैं। अब हम बात करते हैं कि जो cut-off जाएगी वो कितनी जा सकती है और कितनी cut-off रह सकती है आपकी, ठीक है। देखो साथियों, 26 की फर्स्ट जून का एनालिसिस हम करेंगे, फर्स्ट जून है ये, और तुम्हारा फर्स्ट जून का जो पेपर था ईजी टू मॉडरेट था, इस बात को आपको समझना है, ईजी टू मॉडरेट। लेकिन इस जो शिफ्ट थी इसमें थोड़ा बदलाव ज़्यादा होना चाहिए था, प्रश्न की जो रॉन्ग प्रश्न थे उनकी संख्या ज़्यादा थी, लेकिन बदलाव नहीं हुआ। बदलाव के बारे में बता देता हूँ, जो रिवाइज आंसर की आई है उसमें क्या हुआ है, दो मार्क्स पे तो आ, दो प्रश्नों पे तो फुल मार्क्स मिला है और एक प्रश्न चेंज कर दिया गया है। और ये जो प्रश्न चेंज किया गया है उसको लगभग मान लो कि 90% लोगों का ये प्रश्न सही था, वो गलत हो गया है, उनके नंबर घट और गए इसके चक्कर में। अब देखो अब हुआ क्या, अब जो normalisation है, normalisation का इफेक्ट क्या होगा, 6 से 8 नंबर फ़र्स्ट शिफ्ट वालों के डिक्रीज हो सकते हैं, उससे ज़्यादा नंबर डिक्रीज नहीं होंगे, ये बहुत हो गया। 3 से 5% डिक्रीज हो सकते हैं, उससे ज़्यादा डिक्रीज नहीं होंगे। अब देखते हैं साथियों, सबसे अब हम जो मोस्ट अवेटेड चीज़ है कि बीडीओ की जो VDO exam है उसकी DV cut-off कितनी रहेगी। अब तुम कहोगे DV cut-off क्यों बता रहे हो, DV cut-off इंपॉर्टेंट इसलिए है कि डीवी पहले होगा आपका, उसके बाद जो फाइनल रिजल्ट आता है। तो जनरल और यूआर और ओबीसी की cut-off 188 से लेकर एक सौ पचानवे, एक सौ तिरानवे, एक सौ अट्ठासी से लेकर एक सौ तिरानवे दोनों की cut-off सेम रहेगी, जनरल की और ओबीसी की। एससी की cut-off एससी वाले साथी जो हैं एक सौ पैंसठ से लेकर एक सौ अड़सठ के बीच में है, तो डीवी के लिए सिलेक्शन हो जाएगा उनका। एसटी में 155 से 160 और महिला में 180 से एक सौ तिरासी, ठीक है। और एक्स सर्विसमैन के साथ ही 144 से 148 तक इनका सिलेक्शन हो जाएगा। आगे देखते हैं, आगे साथियों ये देखो एक्स सर्विसमैन हो गया, स्वतंत्रता स्वतंत्रता सेनानी आश्रित जो हैं एक सौ चौंसठ से लेके एक सौ सड़सठ तक सिलेक्शन हो जाएगा और पीएच के साथ ही 145। लेकिन पीएच में बहुत सारी कैटेगरी होती हैं, इसके बारे में मैंने स्टार लगा रखा है, यही कारण है और कुछ नहीं है। अब देखो साथियों, ये जो cut off है ये तुम्हारी डीबी की cut off है। डीबी की cut off के बाद में आपकी फाइनल डीबी के होने के बाद फाइनल cut off लगती है। तो अब इसमें एक चीज़ समझ लो, अगर लेखपाल वालों ने डीबी इसमें नहीं कराया, बहुत सारे कॉमन छात्रों की जॉब हो गई, दिसंबर में फाइनल रिजल्ट आ गया लेखपाल का, तो आपको वीडियो में cut off में बहुत ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलेगा। मैक्सिमम फाइनल cut off के लिए जो मैं अभी से बता देता हूँ आपको, प्लस कर देना सेवन नंबर, ठीक है, फाइव या सेवन नंबर प्लस कर देना, उससे ज़्यादा cut off नहीं बढ़ेगी, ये ध्यान रख लेना। पाँच या सात नंबर बढ़ सकते हैं मैक्सिमम बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा cut off नहीं बढ़ेगी क्योंकि cut off और कम रहने के आसार रहेंगे, क्योंकि ये फाइनल रिजल्ट आ जाता है। तो अगर नहीं आया तो फिर डीबी इसमें भी कराएंगे लोग, ठीक है, तो इसका आप, आपका नुकसान हो जाएगा। तो ये रहा फर्स्ट शिफ्ट का एनालिसिस। अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना साथियों, और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, और बेल आइकन दबा दो जिससे मेरे आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसी प्रकार से 26 की सेकंड, 27 की फर्स्ट और 27 की सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस लेके आऊँगा आपके सामने में। और अच्छा लगता है वीडियो तो लाइक शेयर कर दो जरूर साथियों। ठीक है साथियों, धन्यवाद।